बीजेपी ने Rajasthan के बारां में हुए रेप पर गहलोत सरकार को घेरा है। दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बीजेपी प्रवक्ता Sambit Patra ने सीधे तौर पर हमला बोला।
आप सब जानते हैं आज Rajasthan में बारां में एक और रेप के विषय में न्यूज दिखाया गया है, किस प्रकार एक नाबालिग के साथ वहाँ रेप हुआ है। ये जघन्य अपराध हमने देखा है। इसी बारां में कुछ दिनों पहले दो नाबालिग बहनों के साथ भी रेप हुआ था और वहाँ के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot जी कह रहे थे ये तो छोटा रेप है, ये तो कोई बड़ा विषय नहीं है। छत्तीसगढ़ में भी किस प्रकार से, मैंने ये यहाँ पत्रकार बंधु बैठे हैं, मैंने देखा है कुछ पत्रकार बंधुओं ने इस इनसेंसिटिविटी को लेकर ट्वीट भी किया था कि छत्तीसगढ़ के एक मंत्री ने यह भी कहा कि ये रेप छोटा है, वो रेप बड़ा है। ये छोटा बड़ा रेप, ये छोटा बड़ा मर्डर, इस प्रकार की जो चयनात्मक राजनीति होती है, ये जो सेलेक्टिव राजनीति है, यह राजनीति नहीं हो सकता है।
जिस छत्तीसगढ़ के मंत्री का जिक्र यहाँ पर Sambit Patra कर रहे हैं, उन्होंने रेप की खबर पर क्या कुछ कहा था वो सुनिए।
हमारे यहाँ जो घटना हुई वो इस तरह की घटना नहीं है और इतनी बड़ी घटना हुई है, इतनी बड़ी घटना हुई है हाथरस में, रमन सिंह जी ट्वीट क्यों नहीं कर रहे हैं? रमन सिंह जी का जबान क्यों बंद है? उनको ये जवाब देना चाहिए, हाथरस में जो घटना हुई क्या वो अच्छा हुआ है? उसके लिए वो ट्वीट नहीं कर रहे हैं। और एक छोटी घटना कोई हो गई बलरामपुर में, यहाँ छत्तीसगढ़ में, वो सिर्फ छत्तीसगढ़ सरकार की आलोचना के अलावा दूसरा कोई काम नहीं कर रहे हैं।
वक्त एक ब्रेक का हो चला है, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Aaj Tak.
नमस्कार, मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहिए Aaj Tak और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।